जय हिंद दोस्तों, आज हम सब जानेंगे computer के बारे में, जैसे कि what is computer और computer के system के बारे में जानेंगे। दोस्तों, computer आजकल टेक्निकल जमाना में बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है। जैसे कि मैं आप सभी को बता दूं कि जैसे कि हम लोग computer क्लास करने जाते हैं और computer क्लास करते आते समय जो वहां पे जो बुजुर्ग लोग होते हैं, जो computer के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं, वो बोलते हैं कि what is computer, computer क्या है, computer के बारे में परिभाषा हम लोगों से वो जानना चाहते हैं। जैसे कि computer का आविष्कार किसने किया, ये भी बहुत ही सवाल बार-बार ये पूछे जाते हैं। दोस्तों, इसी पर आधारित मैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण इसके बारे में बताएंगे और computer का कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा कि जो आप सभी को इसमें सॉल्व हो जाएगा। देखिए, जैसे कि computer system के बारे में भी बताएंगे। जैसे कि मैं आप सभी को बता दूं कि what is computer, ये मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है। और देखिए computer, देखिए computer words come from word compute which means to calculate. देखिए computer जो है ये कंप्यूट शब्द से ये बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। देखिए computer जो है ये कंप्यूट शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। चलिए इसका उदाहरण देख लेते हैं कि the computer is an electric and electronic machine है विच टेक्स डाटा। देखिए computer जो है ये क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो उपयोगकर्ता द्वारा इनपुट के रूप में क्या करता है, ये डेटा को लेता है और फिर and input from user calculate process it according to the instruction given by the user. देखिए क्या करता है, उपयोगकर्ता द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार ये क्या करता है, computer को ये गणना करता है। ठीक है, गणना करने के बाद then produce desire result as an output. ठीक है, फिर ये गणना करने के बाद फिर ये आउटपुट के रूप में हम सभी को ये क्या करता है, ये डेटा के रूप में ये दे देता है। जैसे कि मैं आप सभी को बता दूं, computer जो है ये क्या करता है कि पहले हम लोग जो भी काम करते हैं ये इनपुट के रूप में अपने अंदर लेता है, उसके बाद ये क्या करता है, प्रोसेस करता है। प्रोसेस करने के बाद ये गणना करता है। गणना करने के बाद हम लोग जैसा डेटा उसमें प्रदान करना चाहते हैं तो वो गणना करने के बाद वो हम लोग को वैसा डेटा ये आउटपुट के रूप में देता है। चलिए इसको और ही विस्तार रूप से समझते हैं हिंदी में। चलिए देखिए कि हिंदी में दिया है कि computer क्या है। ठीक है, computer क्या है, तो देखिए computer शब्द जो है ये कंप्यूट शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है क्या, गणना करना। ठीक है, राइट। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कि फादर ऑफ computer. ठीक है, computer के फादर कौन है, ये दोस्तों बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप सब बहुत ही आसानी से बता सकते हैं कि चार्ल्स बेबेज। ठीक है, चार्ल्स बेबेज यहाँ पर मैं लिख दिया हूं कि चार्ल्स बेबेज है, computer के जो फादर है वो चार्ल्स बेबेज जी है।
देखिए उसके बाद यहाँ पर है computer एक इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, ठीक है। Computer एक इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो उपयोगकर्ता से इनपुट के रूप में क्या करता है, ये डेटा को लेता है और उपयोगकर्ता द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार इसकी गणना करता है, ठीक है, इसकी गणना करता है, फिर आउटपुट के रूप में क्या करता है, इच्छा को उत्पन्न करता है। उसके बाद यहाँ पर दिया है computer fundamentals and introduction to computer. देखिए computer फंडामेंटल का मतलब होता है कि computer की बुनियादी बातें, ठीक है, computer फंडामेंटल मतलब computer की बुनियादी बातें and introduction to computer, introduction to मतलब कि computer का परिचय। तो दोस्तों इस विषय में ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें computer की जो बुनियादी जितनी भी सारी बातें होंगी इस वीडियो में हम लोग लास्ट तक देखेंगे और इसको पूरा अच्छा तरह से समझेंगे कि computer क्या है और कैसे काम करता है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको फिर एक देता हूं उदाहरण। यहाँ पर लिखा हुआ है इनपुट, ठीक है, computer जो होता है ये क्या करता है, फिर इनपुट के रूप में क्या करता है, हमको इनपुट के रूप में डेटा को क्या करता है, लेता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इनपुट के रूप में डेटा को लेता है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसेस, देखिए उपयोगकर्ता द्वारा क्या करता है, ये डेटा लेने के बाद इसको प्रोसेस करता है, ठीक है, प्रोसेस करता है। फिर प्रोसेस करने के बाद देखिए आउटपुट के रूप में इच्छा परिमाण, मैं जैसा अगर चाहता हूं, मान लीजिए कि मैं ये डायग्राम चाहे जो भी मैं लिखा हूं, इसको मान लीजिए कि मेरे इच्छा के अनुसार ये आउटपुट के रूप में ये फिनिश ऑटोमोबाइल करता है, ठीक है। चलिए इसको और ही विस्तार रूप से हम लोग समझते हैं। उसके बाद मैं आप सभी के लिए एक उदाहरण के रूप में मैं आटा चक्की आप सभी जानते होंगे, आटा जो चक्की होता है, आटा का जो चक्की होता है, उसको मैं उदाहरण के रूप में ये लिया हूँ, ठीक है। और ये उदाहरण के रूप में बहुत ही महत्वपूर्ण है हम सभी के लिए। जैसे कि मैं आप सभी को बता दूं कि हम लोग गेहूं लेके जाते हैं, गेहूं तो क्या करता है कि ऊपर वाले जो भाग होता है उसमें क्या करते हैं हम लोग डालते हैं। तो डालने मतलब क्या हो गया, इनपुट के रूप में हम लोग क्या किए, डेटा उसमें दिए, ठीक है। इनपुट के रूप में डेटा हम लोग दिए। डेटा देने के बाद क्या करता है, यहाँ मशीन जो होता है, मशीन होता है, मान लीजिए ये मेरा क्या है, मॉनिटर है, ठीक है, और ये क्या है, मेरा सीपीयू है, ठीक है। तो ये क्या करता है, देखिए हम लोग वेट को मान लीजिए कि गेहूं को हम लोग डालते हैं ऊपर भाग में, डालने के बाद देखिए क्या करता है, ये इनपुट के रूप में हम लोग डेटा दे दिए हैं। डेटा देने के बाद ये क्या करता है कि मेरा मशीन ये प्रोसेस करता है, जो आटा चक्की का जो मशीन होता है ये प्रोसेस करता है, ठीक है, प्रोसेस करता है मतलब क्रॉसिंग करता है, उसको जितना घुमाते हैं, जैसे मान लीजिए कि हम लोग कम थी कीबोर्ड से टाइपिंग करते हैं, वैसे ही क्या करता है यहाँ पर ये प्रोसेस करता है, ठीक है। प्रोसेस करने के बाद ये फ्लोर बने आटा के रूप में ये मेरा आउटपुट को दे देता है, इसी को बोला जाता है computer, ठीक है।
क्या करता है, पहले मैं फिर से बता देता हूँ, पहले इनपुट को लेता है, उसके बाद क्या करता है, ये प्रोसेस करता है। प्रोसेस करने के बाद मेरा आउटपुट के रूप में मेरा डेटा को दे देता है, इसी को बोला जाता है computer. दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी बहुत ही आसानी से समझ जाइएगा कि computer क्या है और what is computer. आपकी जो भी व्यक्ति ये सवाल पूछता है तो आप सबसे पहले बोल दीजिएगा कि computer एक इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो मेरे इनपुट के रूप में क्या करता है, मेरा डेटा को लेता है। डेटा के लेने के बाद मेरा उपयोगकर्ता द्वारा किए गए निर्देशों अनुसार निर्देशों अनुसार फिर उपयोगकर्ता को जैसा चाहिए वैसे आउटपुट के रूप में मेरा डेटा को दे देता है। इसी को बोला जाता है what is computer. तो बहुत ही आप सब आसानी से समझ गए होंगे। चलिए कुछ और भी उदाहरण देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा है computer fundamentals, ठीक है। Computer मतलब computer की बुनियादी बातें हो गया, एंड इंट्रोडक्शन टू computer, ठीक है। एंड इंट्रोडक्शन टू computer मतलब ये computer का परिचय। तो देखिए computer में आप सभी को परिचय के बारे में बता दूं कि जैसे कि ये होता है, इसको बोला जाता है मॉनिटर, ठीक है, इसको मॉनिटर बोला जाता है। जब भी दोस्तों अगर आप computer क्लास करने जाते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको इसके बारे में जो पार्ट्स, कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, पार्ट्स के बारे में आपको जानना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों चलिए देखते हैं कि जैसे कि यहाँ पर है ये मॉनिटर होता है, ठीक है, मॉनिटर होता है। मॉनिटर के बाद यहाँ पर दिया हुआ है ये क्या होता है, ये computer का सबसे मेन पार्ट्स होता है जिसको बोला जाता है सीपीयू। और इसका सीपीयू का जो फुल फॉर्म होता है central processing unit, central processing unit. दोस्तों अगर आपसे जो भी व्यक्ति पूछे कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आप बता सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आता है कीबोर्ड, ठीक है, कीबोर्ड ये computer का भी एक पार्ट है जिसको कीबोर्ड बोला जाता है, जिससे हम लोग टाइपिंग के रूप में इसको क्या करते हैं, हम लोग टाइपिंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है माउस, माउस। उसके बाद यहाँ पर चलते हैं, देखते हैं आगे जो होता है। मान लीजिए कि मेरा कीबोर्ड है, माउस है, ये मेरा कौन कौन सा डिवाइस है। मान लीजिए कि ये मेरा मॉनिटर है, ये मेरा इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, जो भी है इसको हम लोग समझते हैं आगे में। उसके बाद देखिए यहाँ पर है computer fundamentals and introduction to computer, input process output device. देखिए इनपुट प्रोसेस आउटपुट डिवाइस के बारे में हम लोग समझते हैं। उसके बाद यहाँ जो मॉनिटर होता है, मेरा जो मॉनिटर होता है, ये मॉनिटर जो होता है ये आउटपुट डिवाइस होता है। दोस्तों ये दोस्तों बहुत बार आपसे क्वेश्चन भी आ जाएगा कि ये मॉनिटर जो होता है कौन सा डिवाइस होता है, तो मेरा आउटपुट डिवाइस होता है मॉनिटर। उसके बाद यहाँ पर है system यूनिट, ठीक है, system जो यूनिट होता है, जैसे कि यहाँ पर सीपीयू दिया हुआ है, जैसे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जिसको बोला जाता है, वो होता है system यूनिट जो होता है ये प्रोसेसिंग डिवाइस होता है, ठीक है। जैसे कि मेरा इनपुट क्या किया, इनपुट मान लीजिए हम लोग डाले, इनपुट ये प्रोसेस करता है, ठीक है, सीपीयू जो होता है ये प्रोसेस करता है।
उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कीबोर्ड। कीबोर्ड जो होता है मेरा इनपुट डिवाइस होता है। चलिए देखते हैं और पार्ट्स के बारे में इसका जान लेते हैं computer के। जैसे कि यहाँ पर यह है Computer system, ठीक है। Computer system में क्या होता है कि इसको बोला जाता है सीपीयू, ठीक है। सीपीयू जैसे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसको system, देखिए system यूनिट भी इसको बोल सकते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है मॉनिटर, ठीक है। जो मॉनिटर जो होता है मॉनिटर, इसको आउटपुट डिवाइस हम लोग बोल सकते हैं, आउटपुट डिवाइस, ठीक है। आउटपुट डिवाइस देखिए computer के ये मेरा पार्ट्स है सब। उसके बाद यह मॉनिटर के बाद यहाँ पर दिया हुआ है स्पीकर, जो स्पीकर जो होता है ये भी आउटपुट डिवाइस होता है, ठीक है। आउटपुट डिवाइस ये जो मेरा होता है स्पीकर आउटपुट डिवाइस होता है। उसके बाद माउस जो है, माउस, ये माउस जो होता है ये इनपुट डिवाइस होता है, ठीक है, इनपुट डिवाइस। उसके बाद यहाँ कीबोर्ड दिया हुआ है, कीबोर्ड जो होता है ये भी मेरा इनपुट डिवाइस होता है। उसके बाद जो प्रिंटर होता है, प्रिंटर ये भी जो होता है क्या होता है, आउटपुट डिवाइस होता है। देखिए मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मान लीजिए कि हम लोग क्या किए, इनपुट के रूप में डेटा को किसको दिए, मान लीजिए computer को दिए, ठीक है। Computer को डेटा देने के बाद प्रोसेस करता है, प्रोसेस करने के बाद जो प्रोसेस करने हम मान लीजिए कि हमको हार्ड कॉपी चाहिए, तो हार्ड कॉपी किसमें निकलता है मेरा, प्रिंटर में। तो आप सब बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं कि जो मेरा हार्ड कॉपी जब भी निकलेगा तो ये मेरा आउटपुट डिवाइस के रूप में ये मेरा प्रिंटर हो जाएगा, ठीक है, राइट। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी computer के ऑल पार्ट्स के बारे में जान गए होंगे, कुछ पार्ट्स थे उसके बारे में आप लोग जान गए होंगे। दोस्तों ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए जय हिंद, जय भारत।